इससे पहले वाला चप्टर हमने परहाँ था कि food and its nutrients, food and its nutrients, हम ने इस चप्टर को जब परहा था तो हम इतना तो पता चल गया था कि हम जो भोजन ले रहे हैं उस भोजन से जो हमें nutrition मिल रहा है उस nutrition का हमारे body के growth और हमारे body के development में क्या हम रोल है ठीक है न यह इससे पहले वाले चप्टर में हमने काफी अच्छे से पर चुका था अब हम अगला जो हमारा चप्टर है वह है deficiency disease अब इस चप्टर में हम यह परहेंगे कि मान के चलो यह nutrients अगर हमारे body को अच्छे तरीके से नहीं मिलती है या फिर ज्यादा हो जाती है कुछ ज्यादा ही मिल जाती है तो हमें किस तरह की problem का सामना करना पर सकता है ठीक है इससे जो पहला चप्टर था हमारा food and its nutrient हमने सारा का सारा एक एक nutrients के बारे में बता था किदने तरह का nutrients होता है पांच तरह का कि इतने तरह का पांच तरह का कौन-कौन फैट प्रोटीन विटामीन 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 मिनरल्स और कार्बो हाइड्रेट यह हमारा क्या है यह हमारा है न्यूट्रियंट्स क्या है न्यूट्रियंट्स और जो कि हमें कहां से मिलता है फूड से हमें कहां से मिलता है फूड से यह हमें मिलता है फूड से यानि कि जब हम फूड लेते हैं तो फूड से हमें यह पांच तरह तो मिलता है इसके अलाबा भी जो है तो हम लोगों को कुछ कुछ चीजे मिलती है ज और दूसरा है वाटर दूसरा क्या है वाटर ठीक है यह सब चीजें तो यह जो हमारा है यह न्यूट्रियंट के हिस्से में आता है जो कि हमारे बॉडी के दोरा एब्जॉर्ब किया जाता है यह पांच चीजें है यह पांच चीजें हमारी बॉडी के दोरा क्या किया जाता है एब्जॉर्ब किया जाता है अपने डेली यूज के लिए अपने डेली वर्काउट के लिए ठीक है लेकिन यह जो दो चीजें हैं यह हमारी बॉडी के दौरा एब्जॉर्ब नहीं किया जाता है बलकि बॉडी में जाता है और फिर उसको रिलीज कर दिया जाता है समझ में आ गया को दिकत तो अब हम परने वाले हैं डिफिसेंसी डिजीज के बारे में तो सभी जानते हैं यह सब सारी की सारी चीजें कि अगर मान के चलो यह सब जितनी भी चीजें हैं फैट हमें सबसे ज़्यादा इनर्जी देती है ठीक है प्रोटीन हमारी बॉडी क्रियल था हमारे बॉडी के घृह और डिवलॉपमेंट में हेल्प करती है विटामिन जो कि हमारे बॉडी में रोग परती रोधत चमता हैमें मिनर्ल्स हमारे बॉडी में एमनिरी को बवर्हाती है दूसरी बात हमारे मेंटाबॉलिजम को मैंट् mira हैbelt यह एककली बहुत फे होता है अगर यह पांच चीजें हमारे बॉड़ी में अगर नहीं मिलेगा अगर पांच चीजें हमारे बॉड़ी में नहीं मिलेगा तो हमारे बॉड़ी को किस-किस तरह की disturbances हो सकती है ठीक है यह तो simple सी बात है अगर fat नहीं मिले रहेगा हमारे body में अगर fat नहीं होगा तो क्या हमारा body energy को store करके रख पाएगा नहीं रख पाएगा ठीक है protein नहीं रहेगा तो हमारा body का growth और development रुख जाएगा अगर vitamin और minerals नहीं रहता है तो फिर हमारे body की immunity क्या हो जाएगी कमजोर हो जाएगी हम जल्दी-जल्दी बीमार पर जाएगा क्योंकि बीमारियों से लरने का चमता किस के पास होता है vitamin और minerals के पास होता है अगला है carbohydrate carbohydrate को हम energy का स्रोथ भी कहा जाता है अगर carbohydrate हम लोग नहीं लेंगे हम लोगों के पास उतना energy नहीं बचेगा जिस energy को यूज करके हम लोग अपना डेली का कार्य कर सकते हैं समझ में आ गया को दिक्कत कि ठीक है कि चलो तो अब देखो बहुत जगा पे ऐसा होता है कि हमारे body के लिए सब सब सबस्वारी चीजें जरूरत है ठीक है हमारे body के लिए यह सब सारी चीजें जरूरी है ठीक है ना अगर हमारे body में नहीं यह चीजे मिलेगी तो क्या हो सकती हम बीमार पर सकते हैं लेकिन बहुत सारा ऐसा country है बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अभी भी इस चीज़ को effort नहीं कर पाते हैं अभी भी इस चीज़ को effort नहीं कर पाते हैं जैसे किस वज़ासे नहीं effort कर पाते हैं तो गरीबी के कारण नहीं effort कर पाते हैं ठीक है अब किसी को एक वक्त का खाना मिलता है ठीक है तो वह कहा से जो ऐसा मतलब फांच और न्यूट्रियंट्स अपने अंदर में मेंटेन करके रख पाएगा ठीक है ना बहुत सारा ऐसा ऐसा कंडरी है जैसे दक्षिन अफ्रीका हो गया गरीबी के कारण वहां के बच्चे को कुपोशन हो जाता है ठीक है वहां के बच्चे को कुपोशन ह की से कहते हैं जब हमारे सरीर में पोसक ततों की कमी हो जाए उसे हम क्या कहते हैं कुपोशन कहते हैं जब हमारे सरीर में पोसक ततों की कमी हो जाए यानि की न्यूट्रियंट्स की कमी हो जाए उसे हम क्या कहते हैं क्या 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 होता है ठीक है यह क पोश्चन कितने तरह का होता है जो अभी हम चेप्टर स्टार्ट नहीं कर रहे हैं अभी हमारा जो डेफिसेंसी डिजीज हम इसको डिटेल में पढ़ाएंगे फैट की कमी से क्या होगा क्या क्या चीजें ऐसा है जो बॉडी में डिश्टर्ब होगी अब कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी किसी का जो है समतलब कम एज से ही जो है समतलब बाल उरना स्टार्ट हो जाता है ठीक है यह विटामीन एक ही कमी की वज़ा से होता है समझ में आगे नजी जिसको हरा साग सब्जी खाना पसंद नहीं है उसको विटामीन एक ही पूर्ती नहीं हो पाती है ठीक है ना उ सिंटम्स होता है जिसको क्या कहता है अब माने के से लो कसी को फीवारा गया आ गया थ इस तरह की बीमाडी हां हमें भॉ सकती है ठीक है ना अगर मान के चलो हमें बीमारीयों का कारण पता चल जाएगा हम लोगों को इलाज भी पता चल जाएगा तो सब से पहले होता है बीमारीयों का डाइगनोसिस करना बीमारी को पकरना ठीक है ना जितने भी जो है से बीमारी समझ में आगई या फिर नहीं समझ में आई तो ओंपर फिर पैशन्ट को सब्सक्राइब ना उसको ट्रॉये काड़ी समझ में अगोए अगर सब्सक्राइब करता है या किन करने के बाद वह सही चीजें उसको पकर पाता है और जब सही चीजें बीमारियों को अच्छे से डाइगनोसिस कर लेता है फिर उसका वो इलाज भी असानी से वो कर लेता है इसी तरह से हम लोग सबसे पहले एक एक करके पूरा डिटेल में हम पढ़ेंगे जितना तुम्हारे बुक में दिया हुआ है यानि कि जितना तुम्हारे सिलेबस में दिया हुआ है उससे एक कदम आगे पढ़ेंगे लेकिन एक कदम नीचे नहीं पढ़ेंगे तो हम थोड़ा के यह तो पता चल गया कि पोसकता ٠ो से की कमी से क्या होता है कॉपोशन होता है काते हैं अगर किसीकी बौडी में न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाएगी लिखो इस चीज़ को निए दो देपीज़न सी अफ नुट्रींट्स त्यक्वाइन देफिशन सी नूट्रीन ठीक्रॉम्स कीसको खेंगया कुपर्शन किसे कहेंगे कोपोशन किसे कहेंगे six day deficiency of para यानि की पोशक तात्तों की कमी तोसक के कमीजियों तोसक तत्तों की कमीजियों कमी ठीक है पोसक तत्यों की कमी यानि कि पोसक तत्यों की कमी से होने वाले विमारी को हम क्या कहते है कुपोशन कहते है अब जो यह कुपोशन होता है यह जेनरली दो तरह का होता है यह कितने तरह का होता है दो तरह का होता है देखो यह होता है दो तरह का एप होता है मरासमस यह हम परहा भी चुके हैं ठीक है ना यह से पहले कई बार हम परहा चुके हैं ठीक है और क्या क्वासियोर कर क्या होता है अगला क्वासियोर कर क्वासियोर कर क्वासियोर कर क्वासियोर कर ठीक है कहीं पर अगर स्पेलिंग मिस्टेक होगी तो अपने हिसाब से देख लेना ठीक है तो कुपोशन कितने तरह का होता है दो तरह का एक होता है मरासमस और एक होता है क्वासियोर कर तो अब इस दोनों में फर्क क्या होता है दोनों में तो क्या है कुपोशन ही है दोनों में कुपोशन ही है हम कैसे पहचानेंगे इसको मेरासमस है और इसको वास्यूर कर है हमें इस चीज का पता लगाना है हमें इस चीज का क्या लगाना है पता लगाना देखो तो हम सबसे पहले तो यह किसकी कमी की वज़ा से होता है हम यह भी समझेंगे और इसका लक्षन क्या है हम कैसे पहचानेंगे कि इस पेशेंट को इस मरीज को क्या हुआ है मरासमस हुआ है या फिर क्वासी और कर हुआ है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे इसकी यह कमी को समझेंगे तो जो मरासमस होत है मारास्पस में इनरजी और प्रोटीन दोनों की कमी होती है मारास्पस में इनरजी और प्रोटीन दोनों की कमी होता है इसको लिखेंगे deficiency of deficiency of fat carbohydrate and protein okay deficiency of fat carbohydrate and protein okay fat carbohydrate protein minerals or vitamins okay मरासमस में यह पाँचों का पाँचों नीट्रीयन्स की क्या हो जाएगी 57 नीट्रीयन की कमी हो जाएगी इस में क्या होगा क्वासियॉयर कर में सिर्फ डेफिसेंसी 大 doggy deficiency of protein deficiency of protein अब मान के चलो अगर इसके अंदर में फैट भी कम है कर्भोएड्रेट भी कम है प्रोटीन भी नहीं है मिनरल्स भी नहीं है बिटामिन्स भी नहीं है यानि कि कुछ भी नहीं है अगर मान के चलो अगर इसमें कुछ भी नहीं है तो इसमें तो सिर्फ एक की वज़ा से सिंटम आएगा है कि नहीं है लेकिन इसमें पांचों की वज़ा से क्या होगा सिंटम आ सकती है आ सकता है कि नहीं आ सकती है ठीक है तो इसी लिए इसको हम बोलता है मरासमस मरासमस का मतलब होता है मरा मरासा मरासमस का मतलब मरा मरासा मरेगा कौन जिसके अंदर में कुछ नहीं रहेगा वहीं मरेगा ने जी इससे याद रखना जो मरासमस डिजीज होगा मरासमस में हर चीज की डिफिसेंसी होगी मरासमस में हर चीज की डिफिसेंसी होगी फैट की भी कार्बोहेडरेट की, प्रोटीन की भी, मीनरल्स की भी और विटामिन्स की भी, यानि कि हर चीज की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी, लेकिन जो क्वास्योरकर है, क्वास्योरकर में सिर्फ प्रोटीन की डेफिसेंसी होगी, तुमने कभी देखा होगा, दो तरह के बच्चे देखने के लिए मिलते हैं एक बच्चा तो वह होता है ठीक है ना जो बच्चा दिखने में जो हैसा मतलब दक्षिन अफ्रीका में बहुत सारे ऐसे कंट्री है वहां पे अगर तुम जा के देखोगे विकीपीडिया पे तो वहां के बच्चे को गौर करके देखना पूरा चाती का हड़ी सबची दिखेगा हाथ उतका पूरा हड़ी दिखेगा ठीक है ना पूरा पतला पतला सा हाथ रहे झाल रहा जांताइक व किस तरह की टूरा होती है यथ लोगा है और प्रोटीन की इससेंसि होती है प्रॉटीन में आप बार जाता है है प्रोटीन की में देखो क्या होगा है उसका बोडि सही से ग्रोथ नहीं कर पाता है समझ में आगा है कोई दिकत सीम्टप्रdle Crash कर में नहीं हाथ दीखता हैं कि अधिता चाहिं की ठीप कर लेकिन इसमें पैट डिखेगा ना कुछ भी दिखेगा स्मझमाया बच्चा का एकदम पूरा सुखा सुखा सा लगेगा ठीक ना यानि इसके अंदर में किस चीज़ की कमी है समझ मैं इस तरह के सिर्फ प्रोटीन के डिसेंसी को समझ में आ गया अगर मान के चलो पूरा का पूरा सूखा बचा है तो किस चीज की कमी होगी सब चीज की कमी होगी ठीक है ना याने कि पांचों न्यूटियंट्स की कमी होगी अगर और अगर उसका जो ہے सब चीज सूखा अगर यह ठीक है बस उसका पेट निकला रूआ है तो किसकी कौन से बीमारी होगी उससे को सीओर कर और किसकी कमी होगी क्रोटीन की कमी होगी ठीक है इसको आगे की क्लास में पढ़ेंगे उतना डीटेल में नहीं पढ़ाना है पस एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे करके इसको समझा देना है समझ में आ गया को दिक्कत अब हमारा चप्टर का सुरुवात होता है यह थोरा सा ओभर विव देना बहुत ही ज़्यादा जरूरत है जरूरी है ठीक है न और बहुत जगह ऐसे जो हैसे मतलब लोग हैं जो अपने बच्चे को सही से पूरा भोजन नहीं करवा पाते हैं बहुत ज़्यादा ऐसे बहुत सारे ज़्यादेश हैं इसे जहां पर गड़ीवी छाया हुआ है बच्चे को पूरा अच्छा से भोजन तक नहीं मिल पाता है और अगर बच्चे में भी-डीपेंड करता है कि इसके आंदर में कि-सकीशी की III है इसके अंदर में विसकीश Ó अगला देखो resonate इसनुटी कोहते किसे ठेक हमारा चप्र काही नाम क्या है नौमा चप्टर है नोमा चप्टर है अगला निसेन्टी कि डिफिशेंसी डिजीज ठीक है डिफिशेंसी डिजीज कहते किसे ठीक है तो इससे पहले कही बार हम बता दिये तुमको कि पोशक्त तो कि अगर कमी हो जाएगी तो उसे हम क्या कहेंगे डिफिशेंसी डिफिशेंसी का मतलब होता है कमी डिफिशेंसी का मतलब क्या होता है क का मतलब क्या होता है यानि कि किसी चीज की कमी की वज़ाव से अगर कोई बीमारी हमें होती है उसे हम क्या कहेंगे deficiency disease उसे हम deficiency disease कहेंगे को दिकत है स्वाज में आ गया ना चलो कि लिखेंगे deficiency Gedis रे दोजड़ीज डिज़िज जलूड़ के इस टेजुड़ से वे ढदने जली मैं करली अद सब्सक्राइब अब किसी करूं ने अब ढूटा है अब किसी अच्छा पार अच्छा लगता है कोशें पूटाल अब फाष्टी के वज़ा तो क्या हो तो भीट wins एसा हुथ인 Matter एसा ये जरूरी नहीं है ऐसा ये गंपलसरी नहीं है थिक्षाँ ये जनरली हर जगापे हो सकता है ये जनरली हर जगापे हो सकता है ठीक हां को दिकत माइक कैसे खुल जे आए को दिकत किस र grat बसके बदूदिं एंप्यूड्ट किए दिकत ड्रो्ड जाटी मुड़्य नृटर तेंना यह अपूल कई कद दिशिएंटी डिजीज क्या है और दोल्व स оперिकलता है इनने दिक वेट का मतलब होता है यानि की पिरोपर अमॉंट नहीं हो कहां नहीं का मतलब क्या होता है गोछसा फटर हया श्राइब ने लाइट इन डाइट उर एक तों कि अब अब हम क्या करेंगे धीरे-धीरे से सभी बिटामीन्स के बारे में परहेंगे कि किस बिटामीन्स की वज़ा से कौन सी हमें बीमारियां हो सकती है ठिक है अब मान के चलो, किसी की वज़ा से कोई ये बंदा A है, कोई बंदा A है, और ये बंदा B है, अब इस बंदे को, बंदा B को A की वज़ा से डेली के डेली 200 रुपे का फाइदा हो रहा है, कितने रुपे का फाइदा हो रहा है, 200 रुपे का फाइदा हो रहा है, ठीक है, और अचानक से गायब हो गया चानक से गायब हो गया क्या उसको 200 रुपए का फाइदा बी को घोख़ी होगा जिंदगी में नहीं होगा झेढ़ोगा ज toddीयों सकता है जब फिर यहाझ और तीम लाव के ब प्रता चल जाएगा तो अगर यह चीज है हमारे पास तो हमें यह लाब है एंग Navid fazer नहीं रहेगे तो वह चीज का क्या हो जाएगा हमारे पास नुक्सान हो जाएगा सब्मना खया तो सब सबसे पहले हम बिटामीन के बारे इन पर थे हैं ठीक है है हुआ है यह नोठोंगा सबकों आ है कर देखर बिटामीने है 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 सबसे पहले हम पहला नमर में बिटामीन पर रहे हैं और विटामिन में भी कौन सा विटामिन विटामिन ए विटामिन ए विटामिन ए का केमिकल नाम क्या होता है रेटिनॉल विटामिन ए का क्या नाम होता है रेटिनॉल इतो हम कई बार बता चुके हैं बता चुके हैं न जे चलो अब इसका कुछ-कुछ हम लोग फीचर लिख लेते ठीक हां इंगे इत हल्प इत हल्प इत हल्प इन ग्रोथ ऑफ बोन्स कॉमा हेर कॉमा टीथ समझ मैं आया को दिकत इत हल्प इन ग्रोथ ऑफ बोन्स हेर टीथ ठीक है इत हल्प इन ग्रोथ ऑफ बोन्स हेर टीथ और एक और होता है और इस्कीन देखो यानि की जो विटामिन ए होता है यह हमारे किस-किस चीज के ग्रोथ में हेल्प करता है बोन्स के ग्रोथ में हेल्प करता है एक यह जंडरी जो है रिप्रोडक्शन तो सुना है यह जो हमारे living things में होने वाला एक फेनोमेना है जिसको रिप्रोडक्शन कहते हैं फिछले चप्टर में हमने पढ़ा चुका है ठीक ना रिप्रोडक्शन का मतली जनन अपने जैसे संतान की उत्पती करना न तो लिखेंगे इंगा इंगे इट आल्सो हेल्प इन इट ओलसो हेल्प इन रिप्रोडक्शन सेल sex collection एंड सेल दिविज़न इया यह जैनी कि यह सेल का मतलब कोशिका को यह जब एक कोशिका तूट करके दो नहीं डुट का बनेगा तभी न हमारे बॉडी का ग्रोथ होगा जे यह यानिकि हमां एल सेल डिविजिवेजिन और रिप्रोड़क्श ऐखेक 15 करता है help करता है ठीका ना को दिकत अब तीसरा पॉइंट लिखो इट बूस्ट आवर इम्मुनिटी यह हमारे बॉड़ी में क्या करता है इम्मुनिटी को भी क्या करता है जी बरहने का काम करता है यह हमारे बॉड़ी में इम्मुनिटी को भी बरहने का काम करता है एंड बैमेज्ट यह लेटे पे रिपेएर देमेज्ट कुई यह डेमेज़ टिश्यो और यह डेमेज्ट टिश्यो को भी क्या करता है रिपेएर करता यह रिपेएर का एस्पेलिंग थोड़ा सही कर लेना कुदिकर समझ में आगे एनजी यह तीन पॉइंट एकदम ध्यान में रखना है समझ में आएनजी कुदिकर्थ नोट करो फटाफट से कि अब देखो इस बिटामीन एक ही बजा से बिटामीन एक ही बजा से हमें कितनी सारी फाइदा ही मिल रही है कितना सारा फाइदा हो रहा है है नजी इस एक बिटामीन की वजा से कितना सारा फाइदा हो रहा है हमारे बॉड़ी में बोन का ग्रोथ हो ठीक है क्या अगर बिटामीन ए नहीं रहेगा तो बोन का ग्रोथ होगा कमी हो सकती है हो सकती है नजे क्या हमारे हेर का ग्रोथ होगा नहीं हो सकता है क्या हमारे टीप का ग्रोथ होगा क्या हमारे एसकीन का ग्रोथ होगा क्या रिप्रोडक्शन में दिक्कत आ सकती है कि नहीं आ सकती है सेल डिविजन में दिक्कत हो सकती है कि नहीं हो सकती है हमारी इमिनिटी कमजोर हो सकती है कि नहीं हो सकती है क्या हमारा डैमेज टिस्यू कभी रिपेर होगा नहीं होगा यानि कि यह सब सारा हमारे इसी के रहने से क्या है फाइदा है इसके रहने से क्या है फाइदा है और अगर यह चीज नहीं रहेगा तो फिर क्या हो जाएगा इसी की वज़ा से हमें मैं क्या हो जाएगा जी इन सब सारी चीज़ें डिस्टर्ब हो सकती है यह सब सारी चीज़ें क्या हो सकती है डिस्टर्ब हो देखो एक और चीज़ होता है ठीक है लिखेंगे इस पॉइंट को इट है फाइब है थो आए और वी जटिक है यह हमारी आखो को क्या करता है जी है किसी के लिए विजर्ण के लिए देखने के लिए हम अपनी आखों से देखते हैं क्यों देखते हैं विटामीन एक वज़ासे अब देखो हमें इसकी वज़ासे डेफिसेंसी डिजीज क्या-क्या हो सकती है ठीक है ना अब देखो यह मतलब जब है तो यह हमें क्या मिल रहा है जी फाइदा मिल रहा है क्या मिल रहा है फाइदा मिल रहा है ठीक है न मेरिट्स लिखेंगे यहां पर मेरिट्स ठीक है इसका क्या क्या मेरिट्स है अब है डेफिसेंसी डिजीज डेफिसेंसी डिजीज अगर ये हमारे बॉड़ी में नहीं रहेगा तो फिर हमें क्या सब से पहले तो इफेक्ट क्या इफेक्ट होगा जी इफेक्ट दा ग्रोथ आफ बोन ठीक है बोन के बाद हर एंच शीं होसकता है जी लॉस होसकता है क्या होसकता है एंच अगला है हमारे इफेक्ट दा बोन ओफ यर टीथ टीथ हैंander इसकीन और इसकीन से रिलेटेड हमें कही तरह की बिमारियां हो सकती है इसकीन डिजीज इसकीन डिजीज इसकीन डिजीज ठीक है अगला क्या हो सकता है है help in reproduction यानी कि इस से हमारी जिज़ो है सब मतलब reproduction भी क्या हो सकती है हो सकती है सवाख किसे हमारी क्या हो सकती अजी रिप्रोडक्शन भी अफ्रोडक्शन हो सकती है ठीकल कि अफ्रेक्ट है कि अफेक्ट تم रुपरोडक्शन आज하겠습니다 अगो इस च्रीक्रॉडटेक्शन एंड लई सेल इस डिवीजनँ ठीक हैं अगला क्या थो नाइट ब्लेंडेनज भी हो सकती है आमें नाइट ब्लेंडेनेस जानते हो जी रात को नहीं दिखना रात को नहीं दिखना ठीक है और night blindness के साथ complete blindness भी हो सकती है complete complete blindness complete blindness complete blindness हो सकती है समझ मैं आजे decrease decreases decreases the decreases resistance सीज नायोगे मिई सबूआज है किंग शब्सक्रीक में उसकाथ नहीं तो निक्रीज हुआ या सकती है डिज़ि कर सकती है और जब इम्मुनेटी जो है से मतलब अगर कम हो जाएगी अगर नीचे ने दिख रहा है चलो मिठा के उपर लिख लेते हैं ठीक है इतना पहले फटा-फिट से नोट करो नाइट बलेंड नेस तक दिख रहा है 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 हुआ है है नोट करो फटा-फट उपर मिटा दें है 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 कि दिखें है है डिक्रीज इस डिक्रीज़ इस है डिक्रीज़ इंटी दिक्रीज होगा तो देखो जब इम्मिनेटी डिक्रीज होगा उस कंडिशन में क्या होगा ठीक है तो क्या होगा डिक्रीज डिक्रीज क्या रेसिस्टेंस डिक्रीज रेसिस्टेंस टू इन्फेक्शन इन्फेक्शन हार इट्स है डेफिसेंसी डिजीज ठीक है देखो जब इम्मेनिटी डिग्रीज करेगा तो क्या होगा कि तुम्हारा जो हैसा मतलब इन्फेक्शन के परती है इन्फेक्शन के परती क्या होगा जी तुम्हारे बॉड़ी का जो रेसिस्टेंस है मान के चलो कर हमारे बॉड़ी पर किसी भी और इन्फेक्शन के परती क्या करती है रेसिस्टेंस पैदा करती है क्या पैदा करती है रेसिस्टेंस पैदा करती है लेकिन अगर मान वो रेसिस्टेंस कौन पैदा करवाता है इम्मिनिटी कौन पैदा करवाता है इम्मिनिटी अगर हमारी इम्मिनिटी बीक हो जाएगी इम्मिनिटी क्या हो जाएगी वीक हो कि पूर्ट हो गया है गए है अज़ देखो जनरली इसमें सिम्टम क्या क्या होता है तुम सबसे पहला तो हमने क्या बताय थे बॉन का ग्रोथ होगा बॉन का ग्रोथ रुखेगा अफेक्ट हो जाएगा बॉन का ग्रोथ क्या हो जाएगा अगरा अगला क्या हो जाएगा हेर लॉस हो सकता है हेर फॉल हो सकता है समझ में नजे समय से पहले पूरा पूरा दांत गिर जाएगा समझ में आया आदमी को जब एज होता है तब दांत गिरता है नजे लेकिन अगर बिटामिन A की डिफिसे हो जाएगा ठीक है और एसकीन डिजीज या फिर एसकीन ड्राय हो सकता है क्या हो सकता है एसकीन ड्राय हो सकता है समझ में आ गया ना कुछ दिकत अगला रिप्रोडक्शन भी इससे क्या हो जाएगा अफेक्ट होगा रिप्रोडक्शन भी क्या हो जाएगा अफेक्ट हो सकता ह कभी-कभी देखो, दांत में सूजन भी आ जाता है, गम जो होता है जबरा, जबरा होता है कि नहीं होता है, जिसमें तुम्हारा दांत लगा हुआ तो उसे क्या कहते हैं, जबरा कहते हैं, कभी-कभी उसमें स्वेलिंग भी आ जाता है, क्या आ जाता है, स्वेलिंग, और वो स कमी से विटामिन एक कमी की वज़ा से विटामिन एकी कमी की वज़ा से को दिकत है कि स्मझ में आगे नुजे कि अगर अब हम इसका उपचार भी बताएंगे इस अब जो बीमारी अगर तुमको होने लगएगा ठीक है न, तो इसका हम उपचार भी बताएंगे, बताएंगे न जे, अगर मान के चलो हम लोग बिटामीन A किस किस चीज़ से मिलता है, हरा साग सबजी से मिलता है, मिलता है न जे, अगर मान के चलो हमने खाना बंद कर दिया तो बिटामीन A की क्या हो जाएगी, हमारे सरीर मे जाएगा तो फिर से हमारे सरेर में पूरती हो जाएका थिक работать तो क मिस्की कमी को भी एक जुभ सकते हैं कैसे ठिक कर सकते हैं कैसे ठीक कर सकते हैं हम vitamin e जिस जिस सोर्ष से हमको बिलता है उस सोर्स का हम लोग अपने डाइट में उप्योग करना शुरू कर देंगे ठीक है ना देखें कि आग आग अग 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 लिखा उसके बाद डेफिसेंसी डीजी लिखा अब लिखो रिमीडीज का मतलब क्या होता है रिमीडीज का मतलब होता है इलाज रिमीडीज का मतलब क्या होता है इलाज या फिर हम इसको उपचार भी कहते हैं क्या कहते हैं उपचार यह चीज लिख लो रिमीडीज का मतलब क क्या होता है उपचार इलाज ठीक है अब इसका हम इलाज कैसे करेंगे ठीक है फिलिखो विटीज विटीज क्योर्ड बाई है टेकिंग विटामिल है विटामिल ए रिच्ट सोर्स फूड है लाइक क्या क्या ग्रीण लीफी वेज ग्रीन लीफी वेज और एग हो जाता है बिलकुल एग और यल्लो फ्रूट पीला फल यल्लो फ्रूट और बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं उसके बाद जो है समतलब कुछ कुछ चीज़ें जैसे मिल्क हो भूलता है बटर होता है ठीक ना पैस्टीज होता है ज्टेसे काव बन अधरी प्रोड़क्त क्या बोलते हैं बादि उपरोड़क्त है इसमें भी हमको क्या मिलता है यह चीज़ें मिलतीह जीजें anyone Wilson अनुकिए कम मतलब बहुत सारी चीज़ें side से हमको यह सब चीज़ें ताप्त होती है स्वाज में आ रहा है ना हुदि कर तो आज का यह हमारा छोटा सा लेक्षर है और अगला इसके बाद होगा हमारा विटामीज बी सी डी सब के बारे में हम डिटेल में धीरे धीरे पराएंगे ठीक है तो अभी तक फिलाल जितना हुआ है उस चीज़ को कंप्लीट रिविजन करो ठीक है शेलो